ओके जी, इस लेक्चर के अंदर जो मैं आपको चीज़ समझाने वाला हूँ, those are matrix या matrices भी आप इन्हें बोलते हैं, और अक्सर औकात आप इनके साथ बड़े-बड़े पंगे ले चुके हैं ऑलरेडी, और आप में से काफ़ी लोग इसको समझ भी चुके हैं। लेकिन आज हम इसको डिटेल में देखने वाले हैं कि मैट्रिक्स किस तरीके से बनते हैं, कौन-कौन सी इसमें चीज़ें इन्वॉल्व हैं, and how you can actually define one matrix and how you can actually see कि मैट्रिक्स जो हैं ये हमारे linear algebra के अंदर क्यों ज़रूरी हैं। And there are many properties of matrix as well जो इंशाल्लाह हम देखने वाले हैं। Let's dive into it. मेरा नोटपैड आपके सामने शेयर हो रहा होगा, ये पता नहीं क्या बन गया, ओके, गायब हो गया, ओके दैट्स फाइन। तो मैंने आपको बताया पिछले लेक्चर के अंदर कि जब आपके पास एक मैट्रिक्स होता वो बेसिकली आपका ट्रांसफॉर्मेशन यानी कि linear ट्रांसफॉर्मेशन के बाद आई हैट और जे हैट की जो वैल्यूज़ होती हैं उसको हम मैट्रिक्स बोलते हैं। फॉर एग्जांपल आई हैट की जो वैल्यूज़ हैं, अगर मेरे पास 2 और 3 हैं जो ट्रांसफॉर्म्ड वैल्यूज़ हैं, और जे हैट की वैल्यूज़ मेरे पास 1 एंड 5 है, so here you can say कि इन दोनों को अगर हम पैकेज में कन्वर्ट कर दें, पैकेज क्या कि हम आई हैट और जे हैट इन दोनों को इस तरीके से लिखें कि इन दोनों की दोनों वैल्यूज़ हमारे पास कुछ ऐसे आ जाएं, तो ये हमें एक मैट्रिक्स देती हैं। तो अगर हम मैट्रिक्स को पढ़ना स्टार्ट करें, so these are actually showing us the linear transformation in numeric form. तो ये वही linear ट्रांसफॉर्मेशन है जो हमें न्यूमेरिक फॉर्म के अंदर मिली है यहाँ पे, ठीक है। अब ये मैट्रिक्स होते क्या हैं बेसिकली, अगर आप इनको देखें तो अक्सर औकात इनको urdu के अंदर कालब बोला जाता है, कालिब। I hope I am writing it right. कालिब बोला जाता है और ये रोज़ और कॉलम से मिलके बनते हैं। अगर आप गौर करें इस तरीके से ये बनते हैं। ये कॉलम होता है, कॉलम जो है बेसिकली ये शो करता है आपके landing points of basis vectors, और जो आपकी रोज़ होती हैं वो उनके एलिमेंट्स को शो करती हैं, ठीक है। अगर आपका टू डायमेंशनल प्लेन है तो आपके पास वैल्यू होती है एक्स और वाई की, और यहाँ पे भी एक्स और वाई की वैल्यू होती है for I hat and J hat. अगर आपका टू डायमेंशनल प्लेन है, यानी कि अगर आपका real coordinate plane two dimensional है, अगर यही आपका real coordinate plane X Y Z three dimensional हो, एक्स वाई जी, और फिर एक और एलिमेंट आपके पास इंट्रोड्यूस हो जाता है एक्स वाई एंड जी। अब तीसरे जो एलिमेंट है, पहले को बोलते हैं आई हैट, दूसरे को बोलते हैं जे हैट, और आई और जे, जे के बाद क्या आता है, के, इसको बोलेंगे के हैट। तो आपके पास तीन वेक्टर्स बन जाते हैं। जैसे आपके पास फॉर एग्जांपल ये दो थे, ठीक है, तीसरा आप इसी के अंदर निकाल सकते हैं। सो यूजुअली इसको शो किया जाता है बेसिकली थ्री डी स्पेस के अंदर। अब मेरे पास यहाँ पे थ्री डी स्पेस को शो करने के लिए कोई इंस्ट्रूमेंट इस वक्त नहीं है, otherwise I would have shown you, लेकिन मैं कुछ इस तरीके से दिखा सकता हूँ कि आप यही तसव्वुर करें जो राइट हैंड रूल था हमारा, उसके अंदर थ्री डी प्लेन होता है, एक होता है एक्स की तरफ, एक होता है वाई की तरफ और एक ऊपर की तरफ। सो उनमें से एक इन आउट होता है। तो ये आपका थ्री डी स्पेस के अंदर होता है, यानी कि थ्री कोऑर्डिनेट प्लेन के अंदर, सही है। सो इसको भी हम मैट्रिक्स बोलते हैं, ये भी मैट्रिक्स है। अब ट्रांसफॉर्मेशन हमने पढ़नी है टू डायमेंशनल प्लेन के अंदर पहले, और टू डायमेंशनल कोऑर्डिनेट प्लेन के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन किस तरीके से होती है। तो जो आपके पास एक मैट्रिक्स बनता है टू डायमेंशनल प्लेन का, उसमें आई हैट और जे हैट की वैल्यू होती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ हैं, ये इतनी इंपॉर्टेंट हैं, जैसे अभी हमने देखा कि जब हम रोटेट करते हैं तो 90 डिग्री रोटेशन करते हैं तो ये बेसिस वेक्टर क्या होता है इन्हें, ये 0 1 हो जाता है, बल्कि माइनस वन, और ये हमारे पास 1 0 हो जाता है। ये 90 डिग्री रोटेशन की क्लॉक वाइज की ट्रांसफॉर्मेशन के कोऑर्डिनेट्स हैं, ठीक है। अब ये जो कोऑर्डिनेट है ये बेसिकली बहुत ज़्यादा इंपैक्ट रखते हैं whenever you are doing some machine learning task और कंप्यूटर विजन टास्क। होता क्या है कि एक अगर आपके पास तस्वीर है, ठीक है, तो आप क्या करते हैं, ये वाली ट्रांसफॉर्मेशन अगर उस पर अप्लाई करते हैं ना, तो तस्वीर क्या होगी बताएं, वो तस्वीर 90 डिग्री रोटेट हो जाएगी। समझ रहे हैं बात को? इसी तरीके से आप किसी भी टू डायमेंशनल प्लेन के ऊपर यही वाले कोऑर्डिनेट अगर लगाएंगे तो कंप्यूटर इसको अगर linear algebra, अल्जेब्रिकली देखें तो वो उसको 90 डिग्री पे रोटेट कर देगा। अब ये तो हो गया पॉजिटिव 90 डिग्री पे, लाइक हमने क्या किया था, पॉजिटिव 90 पे अगर रोटेट किया था तो हमारे पास आई हैट यहाँ पे आ गया था और जे हैट यहाँ पे आ गया था, ठीक है। अब अगर हम नेगेटिव 90 डिग्री पे रोटेट करते हैं, यानी कि उल्ट साइड पे 90 डिग्री पे रोटेट करते हैं, तो हमारे पास क्या होता है, लेट्स सी। हाथों से लाइनें लगाना थोड़ी सी मुश्किल है और मेरा पैड भी नहीं साथ दे रहा। तो हमारे पास क्या होगा, जो यहाँ आई हैट था ये ऊपर को हो जाएगा क्योंकि हमने रोटेट अब इस साइड पे करना है। तो हमारा आई हैट ये हो गया और जे हैट जो है वो हमारे पास इस साइड पे आ जाएगा, ठीक है, ये जे हैट आ गया। अब इसके अगर आप मुझे मैट्रिक्स बना के दिखाएं तो क्या मैट्रिक्स बनेगा इसका। आई की वैल्यू हमारे पास कितनी है जनाब, आई की वैल्यू अब हो गई है हमारे पास 0 एंड 1, और जे की हो गई है हमारे पास माइनस वन एंड ज़ीरो। तो ये जो है ये हमारे पास माइनस नाइन्टी डिग्री है। तो अगर आप गौर करें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ माइनस के निशान की वजह से आपके पास पूरे का पूरा मैट्रिक्स चेंज हो गया। मिसाल के तौर पे अगर हम ज़ीरो माइनस वन वन ज़ीरो ये करते हैं तो ये 90 डिग्री चीज़ों को रोटेट करता है राइट एंगल पे, मतलब राइट साइड पे। और अगर इसी तरीके से हम ज़ीरो वन और यहाँ पे माइनस लगा दें तो ये लेफ्ट साइड पे कर देता है, ठीक है। इसी तरीके से इस तरीके से काफ़ी ट्रांसफॉर्मेशंस हमारे पास पड़ी हुई हैं। एक आपको ट्रांसफॉर्मेशन मैं अभी दिखाता हूँ जो बहुत मशहूर ज़माना ट्रांसफॉर्मेशन है, उसको हम अभी देखते हैं। अब आप गौर कीजिएगा, अगर हमारे पास।